मैं सबसे पहला सवाल, sabse bada sawal, तीसरी बार आपकी सरकार, फिर भी चारों तरफ इतने बेरोजगार अगर घूम रहे हैं तो मैं ये मानूं कि सरकार के पास कोई रोडमैप, कोई ब्लूप्रिंट कम से कम बेरोजगारी से लड़ने का नहीं है। Is that the only ultimate truth?
Garima ji, लंबे समय के साथ बाद आपके शो पे आ रहा हूं, इसलिए थोड़ा सा जो है धैर्य से सुनिएगा।
Ji sir.
जो डेटा आपने बिल्कुल आखिरी में कोट किया, उस डेटा को हम सबसे अधिक प्रमाणिक मानते हैं और सबसे अधिक प्रमाणिक संस्थाओं से वो आते हैं। जो आर बी आई का डेटा जो बता रही है कि पिछले एक वर्ष में दो हज़ार तेईस चौबीस के वित्तीय वर्ष में चार दशमलव छह करोड़ लोग नौकरियां जो है, नौकरियों का निर्माण हुआ है, वो सारे कुछ पांच सेक्टर्स के डेटा को अक्यूमुलेट करके एकत्र की गई है। और आर बी आई के एक, एक, एक डेटा के तहत जो है पिछले सात से आठ वर्षों में एक सौ अड़सठ मिलियन अर्थात सोलह दशमलव आठ करोड़ जो है नौकरियों का निर्माण हुआ है। एस बी आई की डेटा पर जाएं तो बारह पॉइंट पाँच करोड़ जो है पिछले दस वर्षों में। लेकिन मैं इससे आपको और ज्यादा जो है ना एक्सपैंड करके दूर ले जाता हूं।
हाँ।
अगर इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग का स्तर जो है आज उच्चतम स्तर पर है पूरे देश में, आज डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग और डिफेंस एक्सपोर्ट जो है वो उच्चतम स्तर पर है। अगर आज इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण जो है वो उच्चतम स्तर पर है और शायद तीन गुना ज्यादा जो है वो बन इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण हो रहा है जो दो हज़ार चौदह से पूर्व होता था, तो ये क्या रोबोट्स बना रही हैं? निश्चित रूप से यहां निर्माण जो है अप्रत्याशित और भव्य पैमाने पर जनरेट किए गए हैं। आज अगर पिछले दस वर्षों में एक सौ दस नए यूनिकॉर्न्स जनरेट हुए हैं, आज अगर चालीस करोड़ जो है मुद्रा लोन्स के तहत छोटे व्यापारियों को लाभ हुआ है, तो ये क्या इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हुआ है? अगर डेटा जो है, डेटा की एक्यूरेसी में अगर डेटा कहीं ना कहीं जो निर्माण हुआ है जॉब्स का उससे पेश नहीं रख पा रही है, तो इसका अर्थ ये नहीं है कि जो है पूरी तरह पूरी तरह से लोग हताश हैं।
हम्म, लेकिन तुहिन, मैं जानती थी आप मुद्रा लोन का जिक्र करेंगे।
आज गिग इकोनॉमी एक बहुत बड़े स्तर पर, अगर अगर इनफॉर्मल, एक मैं दस सेकंड में अपनी बात पूरी कर दूं, अगर इनफॉर्मल सेक्टर में अगर नौकरियां जा रही हैं अगर, तो ये स्वाभाविक है कि जो आर बी आई और एस बी आई के डेटा है उसके तहत फॉर्मल सेक्टर में ऐड हो रहे हैं।
एक सेकंड सर, छोटा सा इंटरवेंशन ले लीजिए मेरा। अच्छा ठीक है। हाँ।
उसके अलावा शहरी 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 इलाकों में गिग इकोनॉमी जिस प्रकार से उभर कर आया है, गिग इकोनॉमी का आज कोई पक्का मापदंड नहीं है कि उसको किस प्रकार से नापा जाए, लेकिन जिस प्रकार से वो एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहा है वो भी एक बहुत बड़ा जो है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का एवेन्यू है आज। तो आज स्थिति इतनी दयनीय नहीं है, इतनी जो है
लेकिन तुहिन, मैं तो मैं बड़ी मैं बड़ी सामान्य सी इंसान हूं, जो डेटा पढ़ती हूं वो दर्शकों को बता देती हूं और जो जमीन पर सच्चाई देखती हूं वो भी दर्शकों को बता देती हूं।
चयनात्मक रूप से,
मुझे ये बताइए तुहिन, ये दस वैकेंसी के लिए एक सौ अस्सी लोग पहुंच गए, साठ हजार वैकेंसी के लिए अड़तालीस लाख लोग पहुंच गए, पौने दो लाख वैकेंसी के लिए आठ लाख से ज्यादा लोग पहुंच गए, bachelor of engineering, bachelor of technology, ये जमीन पर हाहाकार क्यों है फिर?
चयनात्मक रूप से। देखिए, इसमें दो पहलू और जुड़े हुए हैं, ठीक है। आप जब तक data देखिए जब तक नहीं नहीं जब तक आप डेटा तक बात करती है तो वो तो ठीक रहता है, उसमें भी चयनात्मक होती है। लेकिन ये जो है ना, आप कहीं ना कहीं ये तो इस देश की आबादी के साथ भी जुड़ा समस्या है।
हाँ।
आज जो है निश्चित रूप से देश की आबादी जितनी है और वो भी जो लोगों की प्रेफरेंसेस हैं, अगर वो सरकारी नौकरियों के लिए ही है, मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं एक थॉट प्रोसेस को जो है वो हर जगह चेंज होना पड़ेगा।
हम्म
सरकारी नौकरियां जो है केवल एकमात्र साधन नहीं है। तो ये एक दूसरा विषय है जो जो आप रेशियो में बता रही है कि जिस अगर दस नौकरियां हैं उसके लिए दस गुना ज्यादा, ये एक अलग समस्या है।
हाँ। हाँ, वो समस्या क्या है तो वो क्या समस्या है?
जो ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है वो अच्छे स्तर से होती आई है।
हाँ।
नहीं, वो तो पॉपुलेशन से भी जुड़ा समस्या है ना।
हम्म
और पॉपुलेशन जो है आज जो है कुछ वर्ग हैं जहां पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं हो रहे हैं, बहुत जगह ऐसे हैं जहां पॉपुलेशन कंट्रोल हो रहे हैं।
हम्म नहीं, लेकिन जब हम इसको जी डी पी में, एक सेकंड, लेकिन तुहिन तुहिन जब हम जी डी पी की बात सुनिए, अब जब हम अब अब तुहिन सुनिए, अब तुहिन सुनिए, एक छोटा सा सवाल आया मेरे जहन में।
तो ये आप भारत जैसे भव्य पॉपुलेशन वाले देश में अगर आप रेशियो पर जाएं, अगर आप रेशियो की तुलना
जब हम जी डी पी की बात करते हैं तो यही पॉपुलेशन हमारे लिए डिविडेंड है। भाई एक सौ चवालीस करोड़ के देश हैं हम, और एक सौ चवालीस करोड़ का जो देश है जिसमें वर्कफोर्स जो प्रोड्यूस कर रही है वो हमारी जी डी पी में इजाफा कर रहा है। तो हम अगर अपनी जी डी पी को बैज ऑफ ऑनर की तरह पहनते हैं तो वही जी डी पी इनके लिए रोजगार क्रिएट क्यों नहीं कर सकती?
नहीं, वो कर रही है, वही तो मैं कह रहा हूं। आप जो है एक निराशाजनक जो है चित्र प्रस्तुत कर रही हैं, स्थिति इतनी निराशाजनक नहीं है।
ओहो।
लोग जो है आज एंटरप्रेन्योरशिप की, की ओर बड़े पैमाने पर आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म
और दूसरा जो मैंने आपको खुद कहा, कितने सेक्टर्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग से लेकर डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग से लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण से लेकर जो जिस लेवल पर काम हो रहा है, आपने कहीं आप क्या ये रोबोट्स कर रहे हैं?
हाँ।
अगर कहीं ना कहीं वो डेटा डेटा जो है मैच नहीं कर पा रही है तो इसका अर्थ ये नहीं है कि नौकरियां जनरेट नहीं हुई है।
नहीं सर, ये दस लाख जो सरकारी, चलिए नौकरी जनरेट, नौकरी अगर जनरेट की आपने तो है, मैं दोनों पर आती हूँ, मैं दोनों पर आती हूँ।
तमाम ऐसे डेटा हैं। अगर आप सरकारी नौकरियों अगर आप सरकारी नौकरियों की बात करें, अगर आप सरकारी एक सेकेंड अगर आप सरकारी नौकरियों की बात करें तो आप E S E S I C के फिगर्स देखेंगी।
हाँ।
ई एस I C के फिगर्स अगर आप देखें तो हर हर महीने जो है पिछले तीन वर्षों में लगभग जो है चौदह से सोलह लाख जो है नए एम्प्लॉइज जो है वहां एनरोल हो रहे हैं।
हाँ। और कितने गए इसका कोई डेटा नहीं, कितनों की नौकरियां चली गई इसका कोई लेखा जोखा, कोई हिसाब किताब नहीं।
रोजगार मेला जो पिछले एक साल से सरकार चला रही थी उस
लेकिन तो इन ये बताइए, जो दस लाख सरकारी पद खाली पड़े हैं, जो तेईस में बताया था लोकसभा में आप ही ने, रक्षा में, सिविल में, डिफेंस में, ये क्यों नहीं भरे जा सकते सरकारी पद? मात्र दस लाख की बात है।
देखिए, वो जल्दी भरे जाएंगे। उसमें कई कई बार क्या होता है कि समय के साथ और स्पेशली एक इवॉल्विंग सिचुएशन में जहां टेक्नोलॉजी होता है, हो सकता है कि कुछ जॉब्स की आवश्यकता नहीं है, ये संभव है।
हम्म ये तो स्वीकृत पद है ना, लेकिन ये तो अप्रूव्ड है, ये सारे जो पद हैं ये अप्रूव्ड है,
तो वो जो नए जॉब्स जो हैं उनको कहां उनको कहां क्या कह रही? नहीं, आने वाले समय में ये सब भरे जाएंगे। देखिए, आज जो है एम्प्लॉयमेंट का स्तर, अगर आप ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट का स्तर देखें तो वो कहीं से हम पीछे नहीं हैं। ये जो है congress का एक एजेंडा है, विपक्ष का एजेंडा है, लेकिन तमाम डेटा जो मैं आपको दे सकता हूं उसके आधार पर कहीं भी जो है एम्प्लॉयमेंट का स्तर इस इस देश में जो है पिछड़ता हुआ नहीं दिख रहा मुझे।
तो फिर ये युवा सुसाइड क्यों कर रहे हैं? तो ये अट्ठारह में तीन घंटे में दो युवा सुसाइड कर रहे थे, ये बढ़कर तैंतीस फीसदी हो गया।
सुसाइड तो नहीं नहीं आप ये देखिए, ये ये बातें आप जबरदस्ती घसीट रही हैं। सुसाइड के अगर कारण आइए, आप एक साइकोलॉजिस्ट के पास, आप एक साइकोलॉजिस्ट से पूछिए कितने रिलेशनशिप इशू से कितने सुसाइड हो रहे हैं।
हम्म
या आप एक राजनेता की तरह कोई भी विषय को मत घुसा दीजिए इसमें।
हम्म
जब तक डेटा डेटा की बात हो रही है मैं उस उस पर जो है निश्चित रूप से बहस करने के लिए तैयार हूं, लेकिन सुसाइड के तो हजारों कारण हैं और बहुत सारे कारण जो है वो निजी रिश्तों से जुड़े होते हैं।
हम्म ठीक है।
और एक साइकोलॉजिस्ट को भी ले आइए आप शो पर, उससे भी ये पता करें हम।
हम्म हम्म
देखिए, इमोशंस को यहाँ जो है एक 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 राजनीतिक प्रतिद्वंदी इमोशंस को जो है वो जोड़ सकता है, लेकिन एक पत्रकार के रूप में यहाँ अगर हम इमोशंस को ना लाएं तो बेहतर होगा, क्योंकि डेटा डेटा पर जो बहस होती है वो बेहतर बहस होती है।
हम्म तो मैं तो डेटा सीधे पूछ रही हूं आपसे, आप ही की मिनिस्ट्री की रिपोर्ट है कि एम एस एम ई सेक्टर, एक सेकंड आप सुनिए तो है, ठीक है, मैं उसका जवाब बाद में ले लूंगी कि इस देश का युवा अगर सुसाइड रेट बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है, ठीक है, वो सवाल अलग भी रखती हूं आपकी गुजारिश पर।
तो मैं भी तो डेटा पे ही आपको बता रहा हूं ना।
ये जो एम एस एम ई सेक्टर है, ये जो नोटबंदी ने, जी एस टी ने और कोविड ने तबाह कर दिया, ये तो आप ही की मिनिस्ट्री का डेटा है। सबसे बड़ा सेक्टर है M S M E, employment provide कराने वाला, जिसकी बैकबोन टूटी हुई है।
देखिए, जो भी प्रभाव था डिमोनेटाइजेशन का वो एक आंशिक, एक टेम्पररी प्रभाव था एक दो वर्षों का। आज उसकी वजह से कोई नुकसान नहीं हुआ है और यही प्रमाणित कर रहा है ये एस बी आई, ये आर बी आई का जो डेटा है।
हाँ।
अगर दो हज़ार सत्रह से लेकर अब तक सोलह दशमलव आठ करोड़ जॉब्स के निर्माण हुए हैं तो इसका अर्थ यही है कि जो भी डिमोनेटाइजेशन का जो इन्फ्लुएंस था, जो इंपैक्ट था, वो एक या दो वर्षों का था और उसके बाद इकोनॉमी पूरी तरह से जो है रिकवर कर चुकी है और बेहतर कर रही है पहले से।
हम्म लेकिन ठीक है, इकोनॉमी बढ़िया, जी डी पी बढ़िया, लेकिन हम दस लाख सरकारी पद भर नहीं पा रहे हैं। सड़कों पर हमारी फौज है बेरोजगारों की, और आप कह रहे हैं मैं चयनात्मक हूं, मैं सिलेक्टिव हूं। खैर, मैं इसे